नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel के खास वीडियो में।
तुला राशि वालों।
दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे और उन्हीं प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में तीन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करें। दोस्तों, आज दोपहर एक पैंतालीस के उपरांत आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। धन्य हो प्रभु श्री राम जी, आपने हमें इतनी बड़ी खुशखबरी दे दी, आपकी तो महिमा अपरंपार है। जी हां, इतना बड़ा चमत्कार हमें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा है। आखिरकार यह कैसे हो सकता है? लेकिन वही हो गया जो हमारे दुश्मन नहीं चाहते थे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अब आपके दुश्मनों की लोकसभा निकलने वाली है। दोस्तों, अब आप अपने जीवन में रोना धोना बंद कर दीजिए, क्योंकि अब आपकी दुख भरे दिन गए। अब क्योंकि अब आपके जीवन में प्रभु श्री राम जी आ गए हैं और प्रभु श्री राम जी के आशीर्वाद से अब आपकी जिंदगी की नया पर होने वाली है। जी हां, प्रभु श्री राम जी आपकी जिंदगी की नया पार लगाएंगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, बहुत ही बड़ा चमत्कार आपकी जिंदगी में होने वाला है। भगवान प्रभु श्री राम जी का आशीर्वाद अब आपकी जिंदगी पर बरसाने वाला है, क्योंकि आपके अच्छे और बुरे कर्मों का हिसाब किताब होने वाला है। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आज दोपहर एक पैंतालीस बजे के बाद आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक परिवर्तन होने वाला है। जी हां, अब आपके जीवन काल से सारी कमियां दूर होगी और जो जो चीज आपको चाहिए, जिस चीज की आपको जरूरत है, वह सब चीज प्रभु श्री राम जी अब आपकी झोली में डाल देंगे। जी हां दोस्तों, भगवान ने आपकी सुन ली। अब दिल खोलकर बोलो, क्या चाहिए? जिसके लिए तड़प रहे थे, जिसके लिए आप रो रहे थे, वह चीज आपको आज दोपहर एक से पैंतालीस बजे के बाद मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। मजाक समझने की भूल मत करना, क्योंकि दोस्तों ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि इन सभी चीजों को मजाक मानते हैं, सनातन धर्म में विश्वास नहीं रखते हैं, और जो लोग इसमें विश्वास नहीं रखते हैं वही लोग आगे चलकर बहुत बड़े मुसीबत में फंसते हैं। क्योंकि दोस्तों, छोटी छोटी चीजें हमारे जीवन में बहुत मायने रखते हैं और जो लोग इन छोटी चीजों को नजरअंदाज करते हैं उन्हीं लोगों को आगे जाकर मुसीबत का सामना करना पड़ता है और जो मिलने वाला होता है वह भी हाथ से निकल जाता है। तो इसलिए दोस्तों, आपको इतना ध्यान रखना है कि घमंड नहीं करना है और कोई भी चीज नजरअंदाज नहीं करना है। आज दोपहर एक पैंतालीस बजे के बाद जो चीज भगवान जी आपको देने वाले हैं उसे आप कभी भूल नहीं पाओगे, क्योंकि दोस्तों भगवान ने आपकी प्रार्थना स्वीकार कर ली है। वह कहते हैं, ना। अगर आप सच्चे मन से पूरी आस्था विश्वास के साथ भगवान के पास जाओगी और कहेगी तो भगवान आपकी एक न एक दिन जरूर सुनेंगे। तो भगवान ने आपकी सुन ली है, अब आपको जो जो चाहिए भगवान जी से मांग लेना। ऐसा मौका फिर आपको नहीं मिलेगा जो मौका आज दोपहर एक पैंतालीस बजे के बाद आप सभी को मिलने वाला है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आप बहुत ही किस्मत वाले हैं, आप बहुत ही लकी इंसान हैं, जो कि ईश्वर का हाथ आपके सर पर है। जी हां दोस्तों, ईश्वर आपको किसी भी चीज का कमी नहीं होने दे रही है, कोई भी नकारात्मक शक्ति आपके ऊपर हावी नहीं होने दे रही है। लेकिन दोस्तों, आपको इस बात का पता ही नहीं है कि यह ईश्वरीय शक्ति आपको क्या क्या दे रही है, किन किन चीजों से आपको बचा रही है। और जब आप इसके बारे में जानेंगे तो आपकी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, क्योंकि भगवान की लीला अपरंपार है, इसे कोई समझ नहीं पता है, लेकिन अंदर ही अंदर फील जरूर करता है। जी हां दोस्तों, तो चलिए इसी के साथ वीडियो में जानते हैं आज दोपहर एक पैंतालीस बजे के बाद कौन कौन सी चीज भगवान आपको देने वाले हैं। परंतु उससे पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त हैं, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जो भी भक्त प्रेम से प्रभु जय श्री राम लिखेगा, प्रभु श्री राम जी उन्हें मालामाल कर देंगे और जीवन खुशियों से भर देगी। तो आप जरूर लिखिएगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों, आज दोपहर के बाद आपको इतिहास की सबसे बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। जी हां, सितारे कहते हैं आज दोपहर एक पैंतालीस बजे के बाद बिजनेस कर रहे लोगों के लिए बाकी के दिनों की तुलना में आज का दिन बेहतर रहने वाला है। जी हां दोस्तों, आज आपको किसी पुरानी योजना से लाभ मिल सकता है और यह लाभ पाकर आप काफी ज्यादा प्रसन्न रहेंगे। लेकिन दोस्तों, आपको इतना ध्यान रखना है, जब तक आप इसका पूर्ण रूप से लाभ नहीं उठा लेते तब तक अपने राज्य की बात अपने तक ही सीमित रखना। जी हां, यह बात किसी की कानों कान तक खबर नहीं होने देना, नहीं तो दोस्तों आप अपने पांव पर अपने ही कुल्हाड़ी मार लोगे। और एक बात हमेशा ध्यान में रखना, आप अपने लाइफ की गलती का जिम्मेदार जब तक दूसरों को मानेगी तब तक आप अपने जीवन में कभी भी सफल नहीं हो सकते हैं। जी हां, आप अपनी लाइफ का जिम्मेदार और गुनहगार खुद ही है। आपको क्या करना है क्या नहीं करना है कि आप ही को तय करना पड़ेगा। अगर आप अपने मंजिल का रास्ता दूसरों से पूछने जाओगी तो वह आपको गलत ही रास्ता बताएगा, लोग गलत ही जानकारी देंगी। बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और कमेंट बॉक्स में कहिएगा, गुरुजी आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, क्योंकि लोग कहते हैं कि आप बेहतर करें, परंतु यह भी सत्य है, वह कभी नहीं चाहती है कि आप उनसे बेहतर करें। आज दोपहर एक पैंतालीस बजे के बाद कामकाज की तलाश कर रहे लोगों को कोई बेहतर अवसर मिल सकता है, लेकिन आपको अपने मन में चल रहे इतिहास किसी बाहरी व्यक्ति के साथ साझा करने से बचे और इस अपने व्यापार में अमल करें। धीरे धीरे इससे आपको लाभ होने लगेगा।
जीवन साथी के करियर में तरक्की देखकर आपका मन प्रसन्न रहेगा। आज का दिन नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। उनके काम को करने की लगन को देखकर उनके बॉस उनको प्रमोशन दे सकते हैं। आप अपने पारिवारिक दायित्वों का भी आसानी से निर्वाह कर सकेंगे। आर्थिक स्थिति मजबूत होने से आप अपने खर्चों को न बढ़ाएं। आपको धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। आपको किसी विपरीत परिस्थिति में भी धैर्य बनाए रखना होगा। आपको घूमने फिरने के दौरान कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी और यदि आपको किसी काम को लेकर समस्या चल रही थी तो उसके लिए आप अपने किसी मित्र से बातचीत कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए मेहनत भरा रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में आपको काम अधिक रहने के कारण मेहनत अधिक करनी होगी। जीवन साथी को करियर में तरक्की मिलेगी, जिससे आपको खुशी होगी। आपको यदि किसी की मदद करने का मौका मिले तो अवश्य करें। आपको कोई आंखों से संबंधित समस्या हो सकती है। परिवारों के सदस्य में यदि किसी बात को लेकर मनमुटाव चल रहा था तो वह भी दूर होगा। आज आप वाद विवाद से बचें। यदि आप परेशानियों में हैं तो काम की गति थोड़ी कम रहेगी। आपको मजबूरी में न चाहते हुए भी करने पड़ेंगे। आप अपने किसी परिजन के घर मेल मिलाप करने जा सकते हैं। शेयर मार्केट से जुड़े लोगों के लिए दिन समस्या लेकर आएगा, इसलिए आप कोई बड़ा निवेश करने से बचें। ससुराल पक्ष से किसी व्यक्ति से आप अपनी पारिवारिक समस्याओं को शेयर ना करें। विद्यार्थी पढ़ाई के साथ साथ किसी और कोर्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। शेयर मार्केट से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा रहेगा। आज का दिन आपके लिए कुछ खास रहने वाला है। आपकी सोच समझ से काम पूरे होंगे। आपको बंधु बांधवों का पूरा साथ मिलेगा। आपको किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करने का मौका मिले तो अवश्य करें। स्थायित्व की भावना को बल मिलेगा और आप कोई निर्णय लेने में सफल रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आपकी दी गई सलाह आपके बॉस को खूब पसंद आएगी। आपको बिजनेस के किसी काम को लेकर यात्रा पर जाना पड़ सकता है, जो आपके लिए लाभदायक रहेगी। आपके परिवार में किसी नए मेहमान का आगमन होने से माहौल खुशनुमा रहेगा। आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। किसी कानूनी मामले में आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। आपको उसमें जीत मिलेगी। परिवार में किसी पूजा पाठ आदि का आयोजन हो सकता है। सरकारी नौकरी में कार्यरत लोगों को प्रमोशन मिलने के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। आपको बहुत ही तोल मोल कर बोलना होगा, नहीं तो कुछ परिजन को आपकी कोई बात बुरी लग सकती है। आप संतान के करियर को लेकर परेशान रहेंगे, इसके लिए आपस में सलाह करके ही कोई निर्णय लें।
देखिए दोस्तों, यह समय आप कोई भी महत्वपूर्ण फैसला दिल की बजाय दिमाग से लेना बेहतर होगा, वरना नुकसान हो सकता है। अचानक रुका हुआ पैसा मिलने से काम पूरे होंगे, तनाव भी दूर होगा।
देखिए दोस्तों, इस समय कुछ नकारात्मक ग्रहों का असर आपकी जिंदगी पर पड़ने वाला है। ये आपको सब कुछ तेजी से करने को रहेगा, लेकिन आपको किसी भी चीज में जल्दबाजी नहीं करना है। जी हां, आपको केवल समय के साथ चलते रहना है। सही समय पर यह आपको अपने मंजिल तक पहुंचा ही देगा। जी हां, यह बात तो आप सभी को पता ही है, जल्दबाजी या भावुकता में लिया गया कोई भी निर्णय सही नहीं होता है। व्यक्तिगत मामलों में कुछ चुनौतियां भी बनी रहेंगी। धैर्य बनाए रखें। आवेश में आकर संबंध खराब हो सकते हैं। किसी तरह की यात्रा या बाहरी गतिविधियों को स्थगित रखें, क्योंकि कोई सकारात्मक परिणाम मिलने की आशंका नहीं है। बिजनेस में मौजूदा काम ही पूरे करें। भविष्य को लेकर बनाई योजनाएं स्थगित रखें। पार्टनरशिप संबंधी कामों में मुनाफा होने की संभावना है। मार्केटिंग संबंधी कार्यों को करने में स्वयं की अपेक्षा पार्टनर या सहयोगी की हेल्प ले तो ज्यादा उचित रहेगा। आज आपके ऊपर कुछ जिम्मेदारियां रहेंगी। आपका भाग्यवादी होने की अपेक्षा कर्म प्रधान होना अधिक सकारात्मक बनाएगा, क्योंकि कर्म से ही भाग्य को भी बल मिलता है। विद्यार्थियों को अपने पढ़ाई के मन अनुकूल परिणाम सामने आएंगे। मांगलिक कार्य संबंधी योजनाएं बनेंगी। किसी विशेष प्रयास को लेकर आपका अति आत्मविश्वास होना भी नुकसान दे सकता है। किसी बाहरी व्यक्ति का हस्तक्षेप अपने घर परिवार पर ना होने दें। बेहतर होगा कि घर की सभी समस्याएं आपस में ही बैठकर सुलझाने का प्रयास करें। कार्य क्षेत्र में अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखें, क्योंकि अंदरूनी व्यवस्था और स्टाफ पर नजर रखना जरूरी है। अपनी योजनाएं और कार्य प्रणाली किसी से शेयर ना करें। बेरोजगार लोगों के लिए आज कोई खुशखबरी हो सकती है। ऑफिस किसी कार्य को लेकर तनाव की स्थिति रहेगी। व्यवस्थित दिनचर्या बनी रहेगी। प्रॉपर्टी संबंधी कोई मामला रुका हुआ है तो उसको हल करने का उचित समय है। किसी खास व्यक्ति द्वारा आपको उचित सलाह भी मिलेगी। आपके सहज और उत्तम स्वभाव की वजह से लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे। आज अपने आप को दुर्घटनाओं और चोटों से बचाने के लिए अतिरिक्त सावधानी रखें, क्योंकि आज लगी हुई छोटो चोटें भी गंभीर सिद्ध हो सकती हैं। आपको अपने डॉक्टर को दिखाने की जरूरत पड़ डी सकती है, लेकिन किसी भी स्थिति में किसी शारीरिक तकलीफ के प्रति लापरवाही से काम न लें। यह अस्थायी समय है, लेकिन तब भी आप अब अगर अपना ध्यान रखेंगे तो आपको भविष्य में कोई परेशानी नहीं होगी। आप आज बहुत भावनात्मक महसूस करेंगे। सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरह की भावनाएं आपके दिमाग को घेरे रहेंगी। इसीलिए फिलहाल अपनी रोमांटिक लाइफ के बारे में कोई भी फैसला करना अभी ठीक नहीं होगा। हालांकि यह समय प्यार और रोमांस के लिए बहुत अच्छा है, खासकर अगर आप किसी समर्पित संबंध में हैं। जो अकेले हैं वे आज अपने आप को किसी की ओर भी आकर्षित महसूस करेंगे जो उनमें थोड़ी सी भी रुचि दिखाएगा।
आज आपके कार्य क्षेत्र में आपके सितारे आपका साथ देंगे। ये आपकी वित्तीय जरूरतों के लिए काफी संतोषजनक है, लेकिन यह कार्यालय में ईर्ष्या को भी जन्म देगा। आज आपको अपने सहयोगियों के साथ पुराने बातें भूलकर उनके साथ आगे बढ़ना है, परंतु आपको दुश्मन और दोस्त की पहचान करने की भी जरूरत है, क्योंकि कोई सहकर्मी आपके करियर के विपरीत कार्य कर सकता है जो कि आपके करियर के लिए हानिकारक है। आज स्वयं को भौतिक चीजों के मोह में फंसा अनुभव करेंगे, लेकिन किसी भी वस्तु को इतना कसकर न पकड़ दें। इम बहाव के साथ बहना ही उपयुक्त है, सहज बने रहें। जब तक आपको जवाब नहीं मिल जाते, अपना नजरिया दृढ़ ही रखें। दूसरे स्थान पर शिफ्ट होने के बारे में भी सोच सकते हैं। इस बारे में दोस्तों और सहकर्मियों से बात करना सही रहेगा। आप में बेहतरीन प्रशिक्षक होने की प्राकृतिक योग्यता है, लेकिन अगर कोई आपके आसपास आपको खुद की देखभाल के बारे में याद दिलाने वाला न हो तो आपको खुद का ख्याल रखना याद नहीं रहता। लेकिन यह याद रखेबम कि आपका स्वास्थ्य ही आपके लिए सबसे बड़ा निवेश है। अगर आपने कभी इस तरह नहीं सोचा है तो अब इस बारे में सोचने का सही समय है। आपको आज घर में गुस्से नहीं रहना है, आज बाहर निकलकर अपने प्रिय के साथ मजे करने का दिन है। जो वयस्क साथी हैं वे अपना रिलेशनशिप स्टेटस बदलने के लिए बहुत उत्सुक हैं और प्यार की तलाश में लगे हुए हैं। खुद से फिर सवाल करें, क्या आपके सपनों का राजकुमार बहुत ताकतवर ही होना चाहिए या आपको ज्यादा देखभाल करने वाला भावनात्मक आदमी चाहिए? आप किसी भी सरकारी हस्तक्षेप के बिना छुट्टियों के कुछ दिन बिताने के बाद अब वापस अपनी कार्य करने की शैली में वापस आ गए हैं, लेकिन आपके ग्राहकों, सहयोगियों के व्यवहार से ऐसा नहीं लगता। उन्हें समझे और उनकी समस्याओं के प्रति सम्मान दिखाए। उन्हें कार्यों से हटकर कुछ मानसिक शांति देने का प्रयास करें, लेकिन उन्हें ऐसा न लगे कि आप उन पर कोई एहसान कर रहे हैं। आप पिछले कुछ दिनों से काफी व्यस्त दिनचर्या बिता रहे हैं। अब सारी चीजों को व्यवस्थित करने का समय है। आज आपको तुलनात्मक रूप से थोड़ी राहत मिलेगी, लेकिन आपको इस समय का उपयोग अपनी सब चीजों को व्यवस्थित करने में लगाना चाहिए, नहीं तो सब कुछ और अधिक उलझता जाएगा और आप स्थिति के नियंत्रण से बाहर होने के कारण और भी अधिक परेशान रहेंगे। त्वचा संबंधी छोटी-छोटी तकलीफों से आप परेशान हो सकते हैं। आज खुद को थोड़ा हल्का करने की योजना बनाई, तैलीय पदार्थों से दूर रहें, बाकी आपकी सेहत ठीक ही रहेगी। बहुत सारे पेड़ों वाली जगह पर घूमने से बचें, क्योंकि आपको कोई कीड़ा काट सकता है, इससे आपकी त्वचा पर दाने उभर जाएंगे। आज सावधानी के तौर पर एंटी एलर्जिक दवा साथ रखें, आवश्यकता पड़ने पर डॉक्टर से सलाह लें।
निजी जीवन में पार्टनरशिप में काम करने की योग्यता आपको अपने प्रोफेशनल जीवन में भी बहुत काम आने वाली है। आप और आपके पार्टनर मिलजुल कर जो भी काम करेंगे, चाहे वह प्यार हो या बिजनेस, आपको खूब सफलता मिलेगी। आप दोनों को एक दूसरे की खूबियों और कमियों की बहुत अच्छी समझ है और आपकी आपस में खूब बनती है। हमेशा ऐसे ही बने रहें। आज आपको अपना कठोर और मजाकिया दृष्टिकोण को बदलने की जरूरत है। बेहतर होगा कि आप लोगों की भावनाओं से संबंध स्थापित करें और साथ ही साथ ये जानने की भी कोशिश करें कि वे क्या चाहते हैं और कौन सा रास्ता उन्होंने अपनाया है। ध्यान देने योग्य बात यह है कि आपको समझना होगा कि चीजें कैसे कार्य कर रही हैं, बजाय कि आप अपना तरीका अपने सहकर्मियों पर थोपे। आज आप बहुत साहसिक अनुभव कर रहे हैं और अपना रास्ता खुद बनाने के लिए तैयार हैं। आप अपनी इच्छा शक्ति से सब मुश्किलों पर विजय प्राप्त कर लेंगे। आज आपकी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। इसीलिए अपने सभी मुश्किल काम आज करने की योजना बनाएं, सफलता आपके कदम चूमेगी। आप आज सामाजिक रूप से काफी सक्रिय रहेंगे और तैलीय तथा भारी खाने से आपकी सेहत पर बुरा असर पड़ डी डी सकता है। आप काफी अल्कोहल भी ले सकते हैं, अधिक मात्रा में पानी पिएं, किसी भी यात्रा पर जाने से पहले अपनी नींद पूरी कर लें। अगर आप अपना दृष्टिकोण सहज रखेंगे तो अच्छे दिखेंगे और अधिक ऊर्जावान रहेंगे। आप जिससे अभी हाल फिलहाल मिले हैं उसके मन में अपनी अच्छी छवि बनाने के लिए बहुत उत्साहित है, लेकिन उस खास के मन में आपकी इमेज बिगाड़ने के लिए आपको कोई गलत सलाह दे सकता है। हो सकता है कि सलाह देने वाला भी उसी के प्रति आकर्षित हो, इसीलिए सावधान रहें और अपने ही अनुसार काम करें। हो सके तो उनसे बातचीत करने की पहल खुद कर लें। आज आप एक लापरवाह और असाधारण अवस्था में रहेंगे। आज के दिन आप किसी पार्टी के आयोजन में आनंद लेंगे और आसपास के व्यक्तियों को प्रभावित भी करेंगे। आज आप ये नहीं सोचेंगे कि धन कहां से आ जा रहा है, जिसकी वजह से आपके वित्त पर एक नकारात्मक असर पड़ने की संभावना है। हालांकि आपकी लापरवाही के बावजूद आपका वित्तीय स्वास्थ्य सही रहेगा। आज के दिन आपसे बहुत सारी अपेक्षाएं रहेंगी। आप अपने वर्तमान घर या नौकरी में बदलाव का फैसला ले सकते हैं। कशमकश में न रहें, बदलाव होना अच्छा ही रहेगा। आपको किसी ऐसे आदमी से बात करके अप्रत्याशित सहायता मिल सकती है जो चुपचाप आपकी भलाई चाहता रहा है। आप आज थोड़ा सा निराश अनुभव करेंगे क्योंकि आपको लगता है कि आपको कोई प्यार नहीं करता।
किसी करीबी की एक झप्पी आपके लिए कमाल कर सकती है। इसे शारीरिक आकर्षण समझकर भूल न करें। अगर आप पर कोई प्यार बरसाएगा तो आप थोड़े भावनात्मक हो ही जाएंगे। इसका अफसोस न करें। खुद से सवाल किए बिना अपने दिल को हल्का हो जाने दें। आप इस समय कुछ निराश अनुभव कर रहे हैं। आप विपरीत लिंग के कई सारे बंदों के साथ डेट कर चुके हैं, फिर भी आपको अभी तक कोई अपनी पसंद का नहीं मिला है। परिवार से भी आप पर विवाह कर लेने का दबाव है। अपने परिवार वालों को यह समझाने की कोशिश करें कि आप सही आदमी के लिए प्रतीक्षा करना चाहते हैं और इसीलिए वे आपको अभी के लिए सिंगल होने का भी पूरा मजा लेने दें। आपकी भलाई इसी में है कि यदि आवश्यक हो तो आप सतर्क या यहां तक कि विद्रोही हो जाए। जो लोग अपने आप को ज्यादा जानकर या जानकारियों से पूर्ण मानते हैं, वे आज के दिन ऐसी गलतियां कर सकते हैं जिससे पार पाना मुश्किल साबित हो सकता है। उनके आदेश का पालन करना आपको मुसीबत में ला सकता है। आपके व्यय अब नियंत्रण में है, जिसके लिए आप लंबे समय से तरस रहे थे। आज कर्म में आपका विश्वास और पक्का हो जाएगा। आप यह मान लेंगे कि कर्म का फल अवश्य मिलता है। आप दूसरों की तकलीफ समझते हैं। आप सबसे आगे चलते हुए अपने व्यक्तित्व की उदारता की भी नोट करेंगे। कोई आपसे मदद मांगेगा। परिजनों के साथ छोटी मोटी यात्रा कर सकते हैं। आज आपके पूरा दिन खुशी, अच्छे स्वास्थ्य और सामान्यतः बिल्कुल अच्छे मूड में रहने की भावना से भरा होगा। आज आपका दृष्टिकोण किसी महत्वपूर्ण चीज की ओर बिल्कुल सही रहेगा। आपके फैसले का प्रभाव आपकी मानसिक शक्ति औरों के लिए ईर्ष्या का कारण बनेगी। आप आज किसी ऐसे आदमी से मिलेंगे जिससे आप व्यक्तिगत तौर पर तो बहुत प्रभावित होंगे, लेकिन आपको कोई मानसिक उलझन है। आप किसी ऐसे आदमी को चुनना चाहते हैं जिसके पास आपको देने के लिए काफी कुछ हो, लेकिन प्यार इतना स्वार्थी नहीं हो सकता। इसीलिए अगर आप प्यार पाना और प्यार करना चाहते हैं तो आपको यह विचार छोड़ डालने होंगे और मिलजुल कर चलने की राह पर चलना होगा। आज आप सकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए हैं और आज आपके हैरान होने की संभावना है, क्योंकि आपके प्रबंधन कौशल की वजह से आप पाएंगे कि आपने कितना कुछ पाया है। आपके सारे बकाया कार्य पूर्ण हो जाएंगे और मुश्किल परियोजनाओं के रास्ते में जो रुकावट थी वो पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी। आप न केवल आसानी से अपने सभी कार्यों का बोझ खत्म करने में सक्षम होंगे, बल्कि अपने उत्साह के साथ आप आसपास हर किसी को प्रभावित।